आज के वीडियो में Chapter 6 से रिलेटेड जितने भी HANDS_ON ACTIVITY है उसको डिस्कस करेंगे। हमारा Chapter 6 का नाम है USING the ICONS। So page को स्क्रॉल करते हैं, आगे बढ़ते हैं। हमारा सबसे पहला activity होगा पेज नंबर 58 में आपका एक स्क्रीन दिया हुआ है, डेस्कटॉप स्क्रीन, ठीक है। And count the number of icons in the desktop shown. The icons on the desktop are 4। आपको डेस्कटॉप को देखना है और देखने के बाद काउंट करना है कि इस डेस्कटॉप पे कितने ICONS हैं। तो देखिए 1 2 3 4, आपका यहाँ पे 4 ICONS हो जाएगा। नेक्स्ट आपका activity है कि आपको स्कूल का कंप्यूटर, अपने घर का कंप्यूटर और या मम्मी या पापा का जो कंप्यूटर होगा उसको ध्यान से देखना है और उसमें डेस्कटॉप पे जो जो ICONS है उसका नाम लिखना है। देखिए यहाँ पे मैंने कुछ ICONS का नाम लिखा है, स्कूल कंप्यूटर का, होम कंप्यूटर का और लैपटॉप ऑफ मदर या फादर कंप्यूटर, ठीक है। इसमें से आप लोग को जो ICONS दिखेगा स्कूल के कंप्यूटर पे या घर के कंप्यूटर पे, तो आप लोग उसका नाम लिखेंगे। ये जो लिखा हुआ है ये मेरे कंप्यूटर के अकॉर्डिंग लिखा है, इसमें आपका संख्या बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, इसलिए जो आपको आपके डेस्कटॉप पे ICONS का नाम है उसको लिखेंगे। ओके, ये आपका कुछ ICONS का नाम है, आप इसे अपने मन से भी लिख सकते हैं या फिर अगर नहीं समझ में आ रहा है तो आप बुक से देखकर लिख सकते हैं। नेक्स्ट आपका हो गया कि जितने भी ICONS आप लोगों ने देखा उसमें से कॉमन ICONS क्या हो जाएगा, तो यहाँ आंसर में हो जाएगा this PC, my document, recycle bin और नेटवर्क। ये चार ICONS ऐसे ICONS है जो हर कंप्यूटर में, चाहे स्कूल का कंप्यूटर हो या घर का कंप्यूटर हो या मम्मी पापा का कंप्यूटर हो, सब में देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट हमारा activity हो जाएगा पेज नंबर 60 में। आपको लैब में क्या करना है कि कंप्यूटर के मदद से आपको डेस्कटॉप पे ICONS को बनाना है। It means जो ICONS आपको होगा, ठीक है, उस ICONS को डबल क्लिक करके ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप उसको देखेंगे कैसे आपका ICONS open हो रहा है, डबल क्लिक से ओपन हो रहा है या फिर राइट क्लिक करने से ओपन हो रहा है। इस चीज़ को आपको ऑब्जर्व करना है, इसलिए मैंने यहाँ लिखा है do in computer lab और होम कंप्यूटर। ये आपका खुद से घर पे करना है।
उसके बाद नेक्स्ट आपका activity हो जाएगा पेज नंबर, पेज नंबर आपका हो जाएगा 62। 62 में ICONS ये आपका HANDS ON हो जाएगा। Open my computer recycle bin, control panel and Tux Paint icons, close all these by clicking on close button यानी एक्स बटन। आपको क्या करना है, my computer, recycle bin, control panel, Tux Paint सभी को ओपन करना है और उसके बाद क्लोज बटन से क्लोज करना है। नाउ नेक्स्ट आपका activity हो जाएगा, ये भी आपका activity लैब वर्क में है। activity में क्या है कि आपको डेस्कटॉप पे राइट क्लिक करना है या सिंगल क्लिक करना है। उसके बाद ड्रॉप डाउन मेनू के मदद से आपको जितने भी कमांड, जैसे पेज नंबर 60 देखिए यहाँ पर ड्रॉप डाउन मेनू दिया हुआ है, जिससे ICONS को अरेंज करना, उसके बाद ICONS को स्मॉल में करना, ICONS को लार्ज में करना, ICONS को मीडियम में करना, ये सब आपको खुद से प्रैक्टिस करना है, ठीक है। उसके बाद एक ऑप्शन उसमें होगा ऑटो अरेंज करना, इससे क्या होता है आपका ICONS ऑटोमेटिक अरेंज हो जाएगा। तो ये सब आपको ऑप्शन खुद ब खुद करना है, इसीलिए मैंने यहाँ पे लैब वर्क लिखा है। नेक्स्ट आपका हो जाएगा write briefly the difference between three space provided, large icon, medium icon और स्मॉल आइकन। तीनों में क्या डिफरेंस है, तो हम लोग जानते हैं कि लार्ज आइकन जो है हमारे ICONS को बड़े साइज में डिस-, डिस्प्ले करता है। मीडियम आइकन जो है वो आपको ICONS को मीडियम साइज में डिस्प्ले करता है। स्मॉल आइकन जो है वो आपको ICONS को स्मॉल साइज में डिस्प्ले करता है। अब नेक्स्ट देखते हैं आपका activity क्या है। ये भी आपका रिसाइकल बिन ओपन करना है। रिसाइकल बिन ओपन करने के बाद आपको रिसाइकल बिन का विंडो है उसको मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और रीस्टोर करना है, ठीक है। ये आपका लैब वर्क है, आप इसे खुद करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आपका हो जाएगा, लास्ट आपका हो जाएगा पेज नंबर 67। 67 में कुछ क्वेश्चन है, उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर लिखना है। Which button should be click to close the topic, कौन से बटन को क्लिक करते हैं तो हमारा क्लोज ये टॉपिक जो है क्लोज हो जाता है, ठीक है। तो आपका हो जाएगा क्लोज बटन। क्लोज बटन से क्या होता है, आपका कोई भी ये जो विंडो है वो बंद हो जाएगा या टॉपिक जो है वो बंद हो जाएगा। उसके बाद how can we navigate a topic using mouse और कीबोर्ड, तो माउस की मदद से हम कैसे कोई भी टॉपिक को नेविगेट करते हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा mouse using scroll bar we can move up down left और right in a window. Keyboard using arrow key we can navigate any topic और move up down left and right. तो ये आपको कीबोर्ड और माउस जो है अलग-अलग सिचुएशन में ऊपर नीचे मूव करने का काम करता है।